कई सारे दर्शकों ने कई सारे सवाल भेजे हैं। यूट्यूब पर रमेश ने garden reach shipbuilders पर सवाल भेजा है। उनके पास 5 शेयर है जो उन्होंने 2587 के दाम पर खरीदा था। Garden reach shipbuilders stock अभी 1700 के आसपास है, तो काफ़ी नुकसान, पोजीशन साइज कम है लेकिन फिर भी नुकसान तो काफ़ी ज़्यादा है। इस पर ही राय ले लेते हैं। अजित, आपसे पूछना चाहूँगी, garden reach shipbuilders क्या राय रहेगी इस स्टॉक पर?
तो बिल्कुल आशीषा, देखिए जैसा कि आपने बताया कि काफी शार्प डिक्लाइन देखने को मिला है स्टॉक में, 2800 से आप 1700 के लेवल्स पे आ चुके हैं और अभी भी थमता हुआ नजर नहीं आ रहा है, because बीच में कुछ अटेम्प्ट हुए थे रिकवरी के जो कि अगेन फेड आउट हो रहे हैं। तो ये मान के चलिए कि अगर आप 1670 को दोबारा से ब्रेक करते हैं तो फिर 1500 तक के लेवल जो कि लॉन्ग टर्म एवरेजेस है उनके पास जाके शायद ये स्टॉक आपको थमता हुआ नजर आएगा। और वो कहीं ना कहीं एक रिट्रेसमेंट भी जो कि 600 से मूव शुरू हुआ था, 250 तक गए थे, तो almost 50% of that entire move वो कहीं वहां पे जाके आपका खत्म होता है। तो अगर लंबी अवधि का नजरिया है, कम क्वांटिटी है, आप बने रह सकते हैं। 1500 के नीचे स्टॉक के चांसेस कम है। रिकवरी के केस में 1850 पहला हर्डल होगा, जब वो ब्रेक करेंगे तब जाके थोड़ा सा मोमेंटम देखने को मिल सकता है स्टॉक में। तो लंबी अवधि के हिसाब से अगर आप हैं तो बने रह सकते हैं।
ज़रिए आपको थोड़ा सा लंबा रखना होगा और उसके पीछे क्या क्या फैक्टर्स हैं आपको अजीत ने बताए। लेकिन उमेश प्रजापति साहब मेरे साथ फ़ोन लाइन पर हैं। उमेश जी नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कहाँ से बोल रहे हैं सर?
नमस्कार madam, thank you so much for taking my call. Ji
धन्यवाद सर सवाल भेजने के लिए, बताइए।
madam, Shipping Corporation of India Land and Asset 1300 शेयर मैंने लिए हैं, 75 रुपए के वो एवरेज प्राइस है।
बिल्कुल सर। ओके,
इसका थोड़ा प्रोस्पेक्ट्स बताएं, मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हूं, कोई दिक्कत नहीं, I can hold it for 2 year 3 year.
तो इतना मुनाफा बांधना भी नहीं है जो हो रहा है आपको?
नहीं, 75 पे लिए थे मैडम।
हाँ,
नहीं, 90 पे लिए थे, फिर मैंने कुछ निकाल, हाँ कुछ जी।
90 के भाव है। हाँ, तो अभी और लंबा रुकना चाहते हैं।
इसका प्रोस्पेक्ट्स मैडम। जी जी जी।
ऑलराइट रजत जी,
नहीं मैडम, स्टॉक का नाम गलत हो गया, Shipping Corporation of India Land and Asset,
हाँ राइट ji जी, चलिए रजत,
SCILAL। Ji ji ji.
कोड ये हमको मिल नहीं रहा है। NSE, any idea about the NSE code?
SCI है,
SCI नहीं है ये,
SCIL
SCIL shipping corporation का कोड SCI है।
जी।
CIL, अच्छा, शिपिंग कॉर्पोरेशन लैंड है।
SCI land. जी
अच्छा, ये तो अभी 72 रुपया पे है और ये डाउन ट्रेंड में है। तो ये जो डाउन ट्रेंड में चल रहा है, ये डाउन ट्रेंड अभी एक सपोर्ट रेंज के पहुंच चुके हैं।
हाँ।
ये 70 से 60 के बीच में मई जून इस टाइम पे वो लेवल पे था और काफी कंसोलिडेशन के बाद ऊपर की तरफ चला था और वो 100 के ऊपर भी चल दिया था। बट अभी जो है मुझको नहीं लगता है कि ये अगस्त के शुरू से ही गिरना चालू किया है, अभी भी गिर रहे हैं। तो ये जो 70 से 60 का लेवल है, इस लेवल पे उन्होंने अगर चाहते हैं तो उस लेवल पे फिर एवरेज कर सकते हैं, क्योंकि 60 के नीचे नहीं जाएगा ऐसा ही उम्मीद करना चाहिए, क्योंकि जो कंसोलिडेशन इसने दिखाया था उस टाइम पे 1.5 महीने के लिए, वो लेवल तो सपोर्ट का काम जरूरी करेगा। बट जब ये 80 85 ये रेंज पार करके ऊपर चल पाएगा तभी जाके आपको कुछ ऊपर की तरफ मूवमेंट देखना मिलेगा, नहीं तो इसमें कोई खास ऊपर की तरफ मूवमेंट अभी उम्मीद ना चाहिए, ना करे तो बेहतर हो।
चलिए, तो ये है नजरिया आपके स्टॉक पे। चलिए बढ़ते हैं।